सुप्रभात, कक्षा दूसरी, विषय हिंदी, उपविषय पाठ पाँच, रसीले आम। पुस्तक का नाम नई गुलमोहर, हिंदी पाठ्य पुस्तक। व्याख्यान चार। आज हम इस व्याख्यान में पाठ पाँच, रसीले आम का सार रूप में जानेंगे तथा उसमें आए कठिन शब्द, शब्दार्थ व प्रश्नोत्तर भाषा ज्ञान को भी दोहराएँगे। इसको दोहराने से आपको एक बार समझ आ जाएगा और उसके बाद मैंने आपको जो गृह कार्य में प्रदत्त कार्य दिया है, उसे आप आसानी से कर पाएँगे। ठीक है? तो चलते हैं, पहले हम पाठ पाँच को सार रूप में जानते हैं। आम फलों का राजा है। गर्मी के मौसम में आम की बहार आ जाती है। चारों ओर आम अपनी धूम मचा देता है। आम की कई किस्में होती हैं। दशहरी, सफेदा, चौसा, लंगड़ा, सिंदूरी आदि। क्या क्या नाम बताएँ किस किस? दशहरी, सफेदा, चौसा, लंगड़ा, सिंदूरी आदि। आम के बगीचों में पके अधपके आमों को देखने का अपना अलग ही आनंद है। क्या मतलब है कि बगीचे में कुछ पके हुए आम हैं और कुछ अधपके हैं। इसे देखकर एक अंदर से खुशी सा प्रतीत होता है। आम के पेड़ बहुत विशाल होते हैं। आम बहुत ही गुणकारी होता है। आमों को लगने से पहले उनमें बोर लग जाती है। कच्चे आम से क्या क्या बनता है? कच्चे आम से चटनी और पन्ना तैयार किया जाता है। पन्ना का अर्थ है खट्टा मीठा शरबत, जो धूप में गर्मी के मौसम में पीना अच्छा होता है, क्योंकि इसे पीने से हमारे अंदर जो गर्मी होती है, वह भाग जाती है। तो लू को, लू मतलब गर्म हवा गर्म हवा को हटा देता है। इसीलिए कुछ लोग अपने नाश्ते में इसका सेवन अवश्य करते हैं।
जूस की दुकानों पर मैंगो शेक पीने वालों की भीड़ लग जाती है। देखते हैं ना, जब जाते हैं दुकानों पर, वहाँ मैंगो शेक देखते ही लोग गर्मी के मौसम में दुकान पर जाकर पीते हैं। आम का अचार भी सबको अच्छा लगता है। तो बच्चों, आम का क्या क्या बनता है आम से? चटनी, अचार और पन्ना और और बताओ मैंगो शेक। तो आज हमने आ रसीले आम के पाठ से क्या सीखा? इस पाठ में हमने सीखा आम के विभिन्न किस्मों के नाम। विभिन्न किस्में क्या थी? दशहरी, लंगड़ा, चौसा आदि। दूसरे नंबर पे हमने जाना आम से बनने वाले खाद्य और पेय पदार्थों के नाम, है ना? तो अब आप पाठ का सार तो जान गए। अब हम पहले एक गतिविधि करेंगे। ये गतिविधि आप सभी को बहुत अच्छा लगेगा। चलो जानते हैं कौन सी गतिविधि है। गर्मी से बचने के लिए आप क्या क्या करते हैं? गर्मी से बचने के लिए आप क्या क्या करते हैं? उनसे संबंधित चित्रों पर सही निशान लगाइए। उनसे संबंधित चित्रों पर सही का निशान लगाना है। अब आप यहाँ पर चित्र देख रहे हैं, पहचानिए कि गर्मी से बचने के लिए इनमें से हम क्या करते हैं, ठीक है? और जो करते हैं हम उसके सामने सही का निशान लगाएँगे। क्या गर्मी के मौसम में चाय पीते हैं? नहीं, तो हमने इस पे कुछ नहीं लगाया। क्या हम गर्मी से बचने के लिए आइसक्रीम खाते हैं? सही सही लगाया। क्या हम गर्मी में ढके हुए कपड़े पहनते हैं? नहीं, तो कुछ नहीं लगाया। क्या हम गर्मी के मौसम में तरबूज खाते हैं? हाँ, तो हमने सही का निशान लगाया। क्या हम गर्मी के मौसम में सूरज के सामने बैठते हैं? नहीं, तो हमने कुछ नहीं लगाया। क्या हम गर्मी के मौसम में पानी पीते हैं? सही, पानी तो पीना चाहिए, गर्मी लगती है बहुत। क्या गर्मी के मौसम में हम नहाते हैं? हाँ। क्या गर्मी के मौसम में हम पंखे का इस्तेमाल करते हैं? हाँ। तो देखा, हम गर्मी से बचने के लिए आइसक्रीम, तरबूज, पानी ज़्यादा पीना, नहाना और पंखे की हवा लेते हैं, है ना? तो अब आप इस गतिविधि में आप सभी को मजा आया होगा, और जिनको नहीं आया अब लगता है वो उनका ध्यान इधर उधर होगा। तो आप सभी बच्चे इसको पहले देखकर पहचानना और आपको आसानी से पता चल जाएगा कि हम गर्मी से बचने के लिए क्या क्या करते हैं, ठीक है? अब हम जानते हैं पाठ में आए कठिन शब्द।
इसलिए क्योंकि आप जब प्रश्न पढ़ते हो या कुछ लिखते हो तो आपको इन शब्दों का पता होना ज़रूरी है। अगर इन कठिन शब्दों को नहीं जानेंगे तो आपको पढ़ने में दिक्कत आएगी, है ना? तो पहला है रसीले। पहला शब्द है रसीले। ये कौन सा शब्द है? रसीले। ठीक है? दूसरा है दुकानें। दूसरा शब्द है दुकानें। तीसरा शब्द है गर्मी। तीसरा शब्द है गर्मी। चौथा शब्द है मोहल्ले। चौथा शब्द है मोहल्ले। पांचवा शब्द है रेहड़ी। पांचवा शब्द है रेहड़ी। छठा शब्द है दशहरी। छठा शब्द है दशहरी। सातवां शब्द है सफेदा। सातवां शब्द है सफेदा। आठवां शब्द है चौसा। आठवां शब्द है चौसा। नौवां शब्द है लंगड़ा। नौवां शब्द है लंगड़ा। दसवां शब्द है अधपके। दसवां शब्द है अधपके। ग्यारहवां शब्द है बौर। ग्यारहवां शब्द है बौर। बारहवां शब्द है आनंद। बारहवां शब्द है आनंद। तेरहवां शब्द है अमराइयों। तेरहवां शब्द है अमराइयों। चौदहवां शब्द है शौकीन। चौदहवां शब्द है शौकीन। पंद्रह शब्द है चौकस। पंद्रह शब्द है चौकस। सोलहवां शब्द है खैर। सोलहवां शब्द है खैर। सत्रहवां शब्द है प्रतियोगिता। सत्रहवां शब्द है प्रतियोगिता। अठारहवां शब्द है नियमित। अठारहवां शब्द है नियमित। उन्नीसवां शब्द है पन्ना। उन्नीसवां शब्द है पन्ना। और बीसवां शब्द है मैंगो। और बीसवां शब्द है मैंगो। तो आपने इन कठिन शब्दों को जाना। अब हम जानते हैं पाठ में आए शब्दों के अर्थ को। चलिए शब्द अर्थ करते हैं। सबसे पहला है रेड़ी वाला। पहला शब्द है रेड़ी वाला, जिसका अर्थ है ठेले वाला। पहला शब्द है रेड़ी वाला, जिसका अर्थ है ठेले वाला। दूसरा है धूम मचाना। दूसरा है धूम मचाना, जिसका अर्थ है प्रसिद्धि पाना।
जिसका अर्थ है मुकाबला। नौवां है अधपका। नौवां है अधपका, जिसका अर्थ है आधा पका हुआ। नौवां है अधपका, जिसका अर्थ है आधा पका हुआ। दसवां है बौर। दसवें नंबर पे बौर, जिसका अर्थ है आम की मंजरी। दसवें नंबर पे बौर, जिसका अर्थ है आम की या मंजरी। ग्यारहवां है शौकीन। ग्यारहवां है शौकीन, जिसका अर्थ है शौक रखने वाला। ग्यारहवां है शौकीन, जिसका अर्थ है शौक रखने वाला। बारहवां है चौकस। बारहवां है चौकस, जिसका अर्थ है सावधान। बारहवां है चौकस, जिसका अर्थ है सावधान। तेरहवां है पन्ना, जिसका अर्थ है आम का बना हुआ खट्टा मीठा शरबत। आम का बना हुआ खट्टा मीठा शरबत। तो आपको शब्द अर्थ याद हो गए होंगे। अब हम प्रश्नोत्तर को भी एक बार दोहरा लेते हैं। प्रश्नोत्तर, आम लगने से पहले आम के पेड़ों पर क्या लगता है? आम लगने से पहले आम के पेड़ों पर क्या लगता है? उत्तर है, आम लगने से पहले आम के पेड़ों पर बौर लगते हैं। आम लगने से पहले आम के पेड़ों पर बौर लगते हैं। दूसरा है, कोयले कहाँ गाने लगती हैं? कोयले कहाँ गाने लगती हैं?
उत्तर है, अमराइयों में कोयले गाने लगती है। अमराइयों में कोयले गाने लगती हैं। अगला है, आम को अमृत फल क्यों कहा जाता है? आम को अमृत फल क्यों कहा जाता है? उत्तर है, आम को अमृत फल इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह अमृत के समान मीठा और गुणकारी होता है। आम को अमृत फल इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह अमृत के समान मीठा और गुणकारी होता है। इसके बाद है प्रश्न, आम से क्या क्या बनता है? प्रश्न चार है, आम से क्या क्या बनता है? उत्तर है, आम से चटनी, अचार, पन्ना, मैंगो शेक आदि बनता है। आम से चटनी, अचार, पन्ना और मैंगो शेक आदि बनता है। अब हम भाषा ज्ञान में एक के अनेक के बारे में दोहराते हैं, ठीक है? जैसे बोतल का अगर मेरे को अनेक करना है तो क्या बन जाएगा? बोतलें। गली का क्या बन गया? गलियाँ। तोता का क्या बना? तोते। बात का क्या बना? बातें। ठीक है? दोबारा बता रही हूँ, देखिए बोतल का क्या हुआ? बोतलें। गली, गलियाँ। तोता, तोते। बात, बातें। आप प्रश्न को समझो, एक के अनेक लिखिए, जो आपको एक दिया हुआ है उसके अनेक बनाकर लिखने हैं आपको, ठीक है? अब अगला प्रश्न दोहराते हैं। अगला प्रश्न है, विशेषता बताने वाले शब्द चुनकर लिखिए। यहाँ आपको शब्द दिए समझदार, हरे, रसीले, काली। क्या क्या शब्द दिया? समझदार, हरे, रसीले, काली। रेड़ी वाला क्या है? देखिए इनमें से समझदार, तो ये इसकी क्या है? रेड़ी वाले की विशेषता है। आम की क्या विशेषता है? रसीले हैं करके। तोते की क्या विशेषता है? हरे है तोते। और कोयल की क्या विशेषता है? काली है, है ना? प्रश्न तीन है, शब्दों में जो भी वर्ण है उन्हें अलग अलग करके लिखना वर्ण विच्छेद कहलाता है। जैसे अनोखा, अनोखा देखो कैसे किया अलग, अ का अ हो गया, नो बना किससे? आधा ना में ओ जोड़ के नो बन गया। खा बना, आधा ख में आ जोड़ के खा बन गया। तो ये देखा अनोखा किस प्रकार बना, अ का आ, नो बना आधा ना में ओ जोड़कर, और खा बना आधा ख में आ जोड़कर। इसी प्रकार आम, आम कैसे बना? आ का आ, म बना आधा म में आ जोड़कर और क्या बन गया? आम। इसी प्रकार रसीले जाने, र है तो आधा र में आ जोड़ के र बना, सी आधा स में ई जोड़कर सी बना और ले बना आधा ल में ए जोड़कर ले बना तो रसीले बन गया। ठीक है, र कैसे बना? आधा र में आ जुड़कर और सी बना आधा सा में ई जुड़कर और ले बना आधा ला में ए जोड़कर। रसीले। मिठास बना, म में ई जुड़कर मी बना, ठा बना आधा ठा में आ जुड़कर ठा बना, स बना आधा स में आ जुड़कर सा बना। तो अब क्या बन गया? मिठास। मिठास कैसे बना? आधा मा में ई जुड़कर मी, ठा बना आधा ठा में आ जोड़कर और स बना आधा स में आ जोड़कर सा। इसी प्रकार अमृत जाने, अ का आ हो गया, मृ बना माँ में री जुड़कर और ता बना आधा ता में आ जोड़कर ता बन गया। तो क्या बन गया? अमृत। तो देखा किस प्रकार वर्ण विच्छेद हुआ, ये मैंने आपको पहले भी समझाया। अब आपको वर्ण विच्छेद समझ आ गए होंगे किस प्रकार हमने वर्ण विच्छेद किए। तो आज आपका गृह कार्य रहेगा प्रदत्त कार्य करना। आज आपका गृह कार्य क्या रहेगा? प्रदत्त कार्य करो। प्रदत्त कार्य में मैंने पहला प्रश्न आपको दिया है, सही उत्तर के सामने सही निशान लगाइए। क्या दिया? सही उत्तर के सामने सही का निशान लगाना है। आपको यहाँ प्रश्न दिए गए हैं और उसके साथ विकल्प दिए रखे हैं। इस प्रश्न का जो सा विकल्प सही है उसके सामने आपको सही का निशान लगाना है। जैसे क पे दिया फलों का राजा किसे कहते हैं? सेब का, अंगूर को या आम को? तो आपको आज का गृह कार्य में दिया है प्रदत्त कार्य करने को। प्रदत्त कार्य में आपका पहला प्रश्न है, सही उत्तर के सामने सही निशान लगाना है। आपको यहाँ प्रश्न दिए गए हैं और उस प्रश्न में तीन विकल्प दे रखे हैं। आपको प्रश्न पढ़ना है, कौन सा विकल्प सही है उस कोष्टक के अंदर आपको सही का निशान लगाना है। ठीक है, तो क है जैसे फलों का राजा किसे कहते हैं? सेब को, अंगूर को या आम को? ठीक है, दूसरा है कैसे आमों की चटनी बनती है? पके, अध पके या कच्चे?
ठीक है? तो आपको उसका उत्तर सोचना है और उसके सामने सही का निशान लगाना है। अगला मैंने आपको दिया है, दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आपको यहाँ प्रश्न दे रखे हैं और उस, उसके नीचे उत्तर की जगह दे रखी है। तो आप उसके उत्तर को लिखेंगे। का है आम कहाँ कहाँ बिकने लगता है? सोचना और फिर लिखना। इस पाठ मतलब रसीले आम वाले पाठ से आपने क्या सीखा? वो लिखना। तीसरा दिया ग, आम को अमृत फल क्यों कहा जाता है? इसका उत्तर लिखना। ठीक है? आपको सोचना है इनके उत्तर और फिर लिखने हैं। और लिखते समय किसका ध्यान रखना है? मात्राओं का। अगला है आपका, दिए गए शब्दों के अर्थ लिखिए। आपको शब्द दे रखे हैं जिनके आपको क्या लिखने हैं? अर्थ। पहले है अमराई। आप अमराई का अर्थ सोच के लिखना। फिर दिया है लू। तीसरे नंबर पे दिया प्रतियोगिता। फिर दिया शौकीन। ठीक है, क्या क्या दिया अमराई, लू, प्रतियोगिता, शौकीन। अभी हमने याद भी किया था ना तो अब इसके उत्तर को, अर्थ को जान, सोचना और इसे लिख देना। अगला दिया है वर्णों को अलग अलग लिखिए। अभी मैंने आपको जो है दोहराया था कि किस प्रकार हम वर्णों को अलग करते हैं। तो अब आप यहाँ पर वर्णों को अलग अलग करके दिए गए स्थान में भर देना। ठीक है? शब्द दिया चौकस, ख दिया नियमित और ग दिया अध पके। तो बच्चों, आपको ये प्रदत्त कार्य सुंदर सुंदर सोच समझ के करना है। ठीक है? गृह कार्य में शब्दार्थ करने को दिए थे। मुझे आशा है आपने अपना शब्दार्थ जो मैंने काम दिया था उसे कर लिया होगा। चलो एक बार देख लेते हैं। पहला शब्द था रेडी वाला, जिसका अर्थ था ठेले वाला। दूसरा था धूम मचाना, जिसका अर्थ है प्रसिद्धि पाना। तीसरा है अमराई, जिसका अर्थ है आम का बगीचा। चौथा है खैर, जिसका अर्थ है अच्छा। पांचवा है आपका लू, जिसका अर्थ है गरम हवा। छठा है नियमित, जिसका अर्थ है प्रतिदिन। सातवां है मैंगो शेक, जिसका अर्थ है आम और दूध से बना पेय। आठवां है प्रतियोगिता, जिसका अर्थ है मुकाबला। नौवां है अधपका, जिसका अर्थ है आधा पका हुआ। दसवां है बौर, जिसका अर्थ है आम की मंजरी। ग्यारहवां है शौकीन, जिसका अर्थ है शौक रखने वाला। बारहवां है चौकस, जिसका अर्थ है सावधान। तेरहवां है पन्ना, जिसका अर्थ है आम का बना हुआ खट्टा मीठा शरबत। आप सभी ने ये शब्द और अर्थ याद भी कर लिए होंगे तथा साफ साफ अर्थात सुंदर सुंदर लेख में लिखा भी होगा बिना गलतियों का, है ना? धन्यवाद।